सभी बोर्ड मेंबर्स ने देव को एक्सपेल करने का डिसीजन ले लिया होता है। प्रिंसिपल सबको फाइनल डिसीजन सुनाते उससे पहले ही मैक्स सर को रोक देती है। प्रिंसिपल उसे अपनी बात कहने का मौका देते हैं। वो कहती है, अगर एल एंड देव को एक्सपेल करने का रीज़न वायलेंस एंड बुलिंग है तो फिर मुझे भी तो एक्सपेल हो जाना चाहिए, क्योंकि स्कूल के फर्स्ट डे पर मैंने देव को पंच मारा था, मैंने भी गलत किया था। मैक्स देन एल को डिफेंड करती है ये कहकर कि एल बस मुझे डराना चाहती थी ताकि मैं वापस विलेज चली जाऊँ। वो कभी भी मुझे फिजिकली हर्ट नहीं करना चाहती थी। मुझे बैट से मारने के पीछे तो चौको एंड एमी का हाथ था एंड एल को तो इस बारे में पता भी नहीं था, उसे बाद में पता चला था। सो मुझे नहीं लगता कि एल एक्सपल्शन डिजर्व करती है। देन वो सबको स्कूल का इम्पोर्टेंस समझाती है। अगर कोई स्टूडेंट गलती करता है एंड अपनी गलतियों को सुधारता नहीं है तो फिर वो तो पनिशमेंट डिजर्व करता ही है, बट अगर वही बैड स्टूडेंट अपनी गलतियों को सुधार के एक बेटर पर्सन बन के दिखाता है तो वो एक चांस तो डिजर्व करता ही है ना। स्कूल का काम तो हम सबको एक बेटर पर्सन बनाना ही होता है ना। सभी मैक्स की बातों से सहमत होते हैं, उसे स्टैंडिंग ओवेशन मिलती है। बोर्ड मेंबर्स पर भी मैक्स के स्पीच का असर पड़ता है। देव एक्सपेल होने से बच जाता है, उसे बस फोर्टी आवर्स का स्कूल क्लीनिंग का पनिशमेंट मिलता है एंड एल का एक्सपेल्शन ओवरटर्न किया जाता है, मतलब वो फिर से बेनिसन ज्वाइन कर पाएगी। मॉम फर्स्ट टाइम मैक्स से अच्छे से बात करती है, एल के लिए स्टैंड लेने के लिए उसे थैंक यू बोलती है। इवनिंग में पूरी की पूरी गैंग द बर्प में सेलिब्रेट करते हैं। सभी बहुत हैप्पी होते हैं, बट देव के डैड उतने खुश नहीं होते। वो देव को बातें सुनाने का एक भी मौका नहीं छोड़ते। डैड को पता चलता है कि देव ने उन क्रिमिनल्स के बारे में पता लगाने के लिए प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर हायर किया है। डैड कहते हैं, ओ तो इसीलिए बैंक से इतने पैसे निकाले जा रहे हैं, तुम जिसे इतने पैसे दे रहे हो वो भरोसे लायक है भी या नहीं। डैड को ये भी पता चलता है कि उस प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर ने दो वीक से देव को कांटेक्ट नहीं किया है। तो डैड पूछते हैं, पर तुमने तो कल ही सेवेंटी फाइव थाउजेंड पैसे ट्रांसफर किए हैं। तभी वो बताता है, वो तो मैक्स के टीटो के लिए था। डैड पर मैक्स का गलत इंप्रेशन पड़ता है। वो मैक्स एंड उसके टीटो को गलत शलत बोलने लगते हैं। तो देव को थोड़ा गुस्सा आता है। ही वॉज लाइक, मेरी इंसल्ट करनी है करो, मैं कुछ नहीं कहूँगा, बट मैक्स एंड उसकी फैमिली को गलत मत बोलना। वो गुस्से में चला जाता है। वहाँ टीटो बोयात अपने फ्रेंड को पैसे चोरी होने की बात बताते हैं। फ्रेंड उन्हें फिर से कार्नैपिंग करने बोलते हैं। टीटो मना कर देते हैं। यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि इनका बॉस बहुत ही डेंजरस है। देव के प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर को कोमा में पहुंचाने के पीछे इन्हीं का हाथ है। टीटो को इतना तो पता होता है कि उनके गैंग ने कार्नैपिंग के टाइम पर किसी को शूट किया था, बट टीटो को ये बिल्कुल नहीं पता था कि वो देव का भाई डेल था। फ्रेंड बताता है जो भी इस केस को इन्वेस्टिगेट करने की कोशिश करेगा बॉस उसे मार देंगे। वहीं दूसरी ओर हम देव को देखते हैं जो कि द बर्प आ रहा होता है। मैक्स का कॉल आता है। तभी कुछ गुंडे आकर देव को मारने लगते हैं। मैक्स ली एंड लॉर्ड आकर उसे बचा लेते हैं। पहले तो ऐसा लगता है कि तीतो बोयात के बॉस ने ही उन गुंडों को भेजा था, बट देन हमें पता चलता है कि वो सब तो साउथ बे शार्क के स्टूडेंट्स थे। देव को लगता है कि आरजे होगा।
मैक्स कहती है वो ऐसा नहीं करेगा। नेक्स्ट डे बेनिसन के वॉल पर किसी ने लिखा होता है, देव ने हमारी लाइफ हेल बना दी है। इन्वेस्टिगेशन करने पर पता चलता है कि ये वही स्टूडेंट्स हैं जो पहले बेनिसन में पढ़ते थे, बट then देव के बुलिंग की वजह से उन्हें साउथ बे शार्क जाना पड़ा। देव को एक्सपेल ना करने के डिसीजन से वो लोग खुश नहीं थे, इसीलिए उन्होंने देव से बदला लेने के लिए पहले तो उसे मारा, देन वॉल पर वो सब कुछ लिखा। साउथ बे के प्रिंसिपल उन सबको वॉल क्लीनिंग करवाने के लिए लाते हैं। तभी वो लोग देखते हैं देव ऑलरेडी क्लीनिंग कर रहा है। देव भी जानता था अगर उसने बुली नहीं किया होता तो ये लोग ऐसा नहीं करते। सभी मिलकर वॉल क्लीन करते हैं, सभी एक दूसरे को सॉरी बोलते हैं एंड फ्रेंड्स बन जाते हैं। तीनों कपल के रिलेशनशिप को वन मंथ होने वाला था। सभी मंसरी के लिए प्रिपरेशन करने लगते हैं। इसे ली को प्रिपरेशन में हेल्प करती है। कार्ली दोनों को अकेले देखकर गलत शलत समझ लेता है एंड दोनों का वीडियो लेकर अपलोड कर देता है। नाई को ये सब कुछ देखकर बहुत गुस्सा आता है। वो इसे को मारने जाती है बट बेचारा लॉर्ड बीच में फंस जाता है। ली नाई को रोकने की कोशिश करता है बट वो नहीं रुकती। ली चिल्लाकर कहता है, बस करो, मैं हमारे मंसरी के लिए सॉन्ग बना रहा था। तुम्ही ने इसे को कहा था ना कि तुम्हें मेरा लिखा हुआ सॉन्ग सुनना है। वो बस मुझे हेल्प कर रही थी। नाई अपनी गलती रियलाइज करती है, दोनों को सॉरी बोलती है। लॉर्ड वॉज लाइक, भाई कोई मुझे भी सॉरी बोलो। वहाँ हमारी मिचिको चर्च में होती है। मैक्स उसे कंफर्ट करने आती है। मिचिको को लगने लगता है वो किसी के प्यार के लायक नहीं है, इसलिए तो टॉप उसे छोड़कर चला गया। मैक्स उसे समझाती है इसमें उसकी कोई गलती नहीं है। मिचिको देन मैक्स को बताती है देव के भाई डेल के साथ भी ऐसा ही हुआ था। उसकी गर्लफ्रेंड ने भी बिना कुछ बताए डेल को छोड़ दिया था। तब जो डेल की कंडीशन थी वो आज मिचिको की है। मैक्स मिचिको को अकेले नहीं छोड़ती, देव से मिलने जाती है, उसे अपने साथ लेकर जाती है। देव आज के स्कूल क्लीनिंग ड्यूटी कंप्लीट करके आता है। नाई, ली, मैक्स एंड देव तो अपना मंसरी बना सकते थे बट हमारी मिचिको बेचारी तो अकेली थी। दोनों ही मिचिको को बेटर फील करवाना चाहते थे, सो दोनों डिसाइड करते हैं रोमांटिक डिनर पर जाने से पहले पूरी गैंग मिलकर पार्टी करेंगे। तभी वहाँ जेबी, साउथ बे का स्टूडेंट एंड देव का न्यू फ्रेंड आता है। देव ने उसके ऑनलाइन बॉन्साई ट्री शॉप के लिए पोस्ट किया था, उसकी सेल बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। वो देव को थैंक्स बोलता है एंड साथ में बॉन्साई भी गिफ्ट करता है। देव उसे भी कल के पार्टी में इनवाइट करता है। वहाँ तीतो बोयात का बॉस उन्हें फिर से मैसेज करता है। इस बार वो मैक्स को जान से मारने की धमकी देता है। तीतो बोयात बहुत डर जाते हैं, ना चाहते हुए भी उन्हें फिर से कार्नैपिंग करने की बात माननी पड़ती है। वो रेडी होकर घर से निकल रहे थे, तभी आरजे उन्हें देख लेता है। जैसे तैसे वो सिचुएशन को संभाल लेते हैं। जाते जाते वो आरजे को सबका ख्याल रखने बोलते हैं। आरजे को ये सब कुछ थोड़ा सस्पिशियस लगता है। वीकेंड होता है बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आज हमारे तीनों कपल्स का मंसरी डे होता है। बोनसाई एज ए गिफ्ट लेकर देव मैक्स के डैड से मिलने आता है। कहता है, सर आज हमारा मंसरी है, क्या मैं मैक्स को डेट पर लेकर जा सकता हूँ?
डैड अभी भी देव को लेकर उतना श्योर नहीं थे, बट मैक्स के खुशी के लिए परमिशन दे देते हैं। देन पूरा गैंग प्लस साउथ बे शार्क के न्यू फ्रेंड्स साथ में हैंग आउट करते हैं। सभी मिलकर life, friendship and of course love को सेलिब्रेट करते हैं। मिचिको टॉप को याद करते हुए बैठी होती है। मैक्स उसे नोटिस करती है, वो उसे कंफर्ट करने आती है। मिचिको झूठ बोलती है कि वो ठीक है, बाहर आकर रोने लगती है। तभी उसे एक रेस्टोरेंट से कॉल आता है। टॉप ने उसके मंसरी के लिए टेबल बुक किया होता है। मन में उम्मीद लेकर वो सीधे रेस्टोरेंट की तरफ भागने लगती है। ली ने नाई के लिए सॉन्ग प्रिपेयर किया होता है, बट वो उतना अच्छा नहीं गाता, सो वो इसे को गाने के लिए बोलता है, जो कि नाई को थोड़ा ख़राब लगता है। वो ली को बोलती है, तुम्हारी आवाज़ जैसे भी हो मुझे पसंद है, नेक्स्ट टाइम तुम ही गाना। देव एंड मैक्स यहाँ से निकलकर अपने डेट नाइट के लिए जाते हैं। देव मैक्स को सरप्राइज देता है। चारों तरफ फ्लावर्स होते हैं एंड बीच में हार्ट होता है। डिनर के बाद देव मैक्स को रिंग देता है। मैक्स शॉक्ड होकर कहती है, ओए ये क्या है, अभी हमारी शादी करने की एज नहीं हुई है। देव स्माइल करते हुए कहता है, ये प्रॉमिस रिंग है। दोनों एक दूसरे को रिंग पहनाते हैं एंड प्रॉमिस करते हैं आज से दोनों एक दूसरे को कभी भी झूठ नहीं बोलेंगे एंड कोई भी सीक्रेट नहीं रखेंगे। देन मैक्स अपना गिफ्ट देती है, जो कि लव कूपन्स होते हैं, जो देव कभी भी रिडीम कर सकता है। देव को मैक्स का गिफ्ट बहुत इंटरेस्टिंग एंड यूनिक लगता है। वो अभी के अभी एक कूपन रिडीम करता है, जो कि होता है फिजिकल टच। वो मैक्स को उनका फर्स्ट किस फिर से दोहराने बोलता है। मैक्स ओके बोलती है। दोनों किस करने जाते हैं। देव बीच में पेपर रख देता है। बस दोनों का फर्स्ट किस रिपीट हो जाता है। वहाँ हमारी मिचिको रेस्टोरेंट पहुँच जाती है। टॉप के आने का वेट करने लगती है। लास्ट में उसे पता चलता है ये सब तो टॉप ने अपनी फैमिली के साथ भागने से पहले बुक किया था। उसका दिल टूट जाता है। वो किसी से बात करना चाहती थी बट सभी तो बिजी थे, सो वो सीधे डेल के पास जाती है। उसे अपनी फीलिंग शेयर करती है। कहती है, क्या मैं किसी के प्यार के लायक नहीं हूँ? वो बहुत रोती है। डेल उसके सिर पर हाथ रखता है। मिचिको शॉक्ड हो जाती है, इधर उधर देखने लगती है। उसे रियलाइज होता है डेल कोमा से बाहर आ गया है। सभी बहुत हैप्पी होते हैं। वहाँ मैक्स एंड देव अभी भी डेट पर होते हैं। मॉम का कॉल आता है। कुछ देर के लिए बेचारा शॉक्ड होता है। देन मैक्स को बताता है। दोनों सीधे हॉस्पिटल आते हैं। आज सही मायने में एंड्रीले फैमिली कंप्लीट होती है। सभी बहुत खुश होते हैं। मॉम देव को बताती है जब डेल को होश आया मिचिको यहीं पर थी। देव उसे हग करता है, कहता है मिचिको I don't know कि तुमने क्या किया, बट जो भी किया उसके लिए थैंक यू. वहाँ तीतो बोया त्यागो के साथ कार्नेपिंग करने पहुंच गए होते हैं, बट फिर से ऐसा कुछ करने की उनकी हिम्मत नहीं होती। वो बहाना बनाकर भाग जाते हैं। वहाँ आरजे देव एंड मैक्स के पिक्चर्स देख रहा होता है। उसे सैड देखकर जेल कहती है, ऐसे सैड बैठने से अच्छा है अपने लव के लिए फाइट करो। आरजे कहता है, जेल उसका ऑलरेडी बॉयफ्रेंड है। तभी टीटो बोयात अंदर आते हैं। सभी को थोड़ा अजीब लगता है। जैसे तैसे वो सिचुएशन को संभाल लेते हैं।
नेक्स्ट डे सभी को डेल के बारे में पता चलता है। सभी बहुत खुश होते हैं। आफ्टरनून में मिचिको डेल से मिलने आती है, उसके लिए होममेड कुकीज लाती है। डेल कोमा से बाहर तो आ गया होता है बट अभी भी वो बोल नहीं सकता एंड चल भी नहीं सकता। मिचिको उसे अपना मोबाइल देती है। वो लिखकर पूछता है, तुम ठीक तो हो ना? मिचिको कहती है, मुझे क्या होगा, मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। डेल पूछता है, कल तुम रो रही थी। मिचिको पूछती है, तुमने कल मेरी सब बातें सुन ली? डेल इशारे में हाँ बोलता है। वो उसे कंफर्ट करता है। मिचिको बेटर फील करती है। मैक्स लोला एंड टीटो से मिलने जाती है। सभी को डेल के होश में आने के बारे में बताती है। डेल का केस हाई प्रोफाइल था, सो तीतो बोयात एंड लोला को छोड़ के सभी को डेल के बारे में पता था। डेल के साथ क्या हुआ था सभी इस बारे में बातें करने लगते हैं एंड तभी तीतो बोयात को रियलाइज होता है उस रात जिसे गोली लगी थी वो देव का भाई डेल था। तीतो बोयात के सिर पर मानो पहाड़ सा टूट जाता है। उन्हें समझ नहीं आता किस्मत उनके साथ क्या मजाक कर रही है। नेक्स्ट डे सभी डेल से मिलने आते हैं। डेल ने अब तक क्या क्या मिस किया है इन सब का अपडेट लॉर्ड उसे देता है। देन वो सभी को इंट्रोड्यूस करता है। डेल मिचिको को कैरेट केक के बारे में पूछता है। मिचिको कहती है कल पक्का लाऊंगी। कैरेट केक सुनकर नाई इसे एंड मिक्स गेस कर लेते हैं कि डेल ही मिचिको का फर्स्ट क्रश था। सभी उसे टीज करने लगते हैं। स्कूल ने फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए करियर फेयर ऑर्गेनाइज किया होता है ताकि स्टूडेंट्स डिसाइड कर पाए कि उन्हें क्या करियर चूज करना चाहिए। Dev, Max and Kim law booth पर जाते हैं जिसे आरजे के डैड रिप्रेजेंट कर रहे थे। वो अपना इंट्रोडक्शन देते हैं। देव उनसे पूछता है क्या आपने कभी किसी क्रिमिनल के लिए केस फाइट किया है? वो हाँ बोलते हैं। देव को ये बात अच्छी नहीं लगती। मुझे नहीं लगता कि किसी क्रिमिनल को बचाना सही होता है। आरजे के डैड समझाते हैं हर कोई क्रिमिनल नहीं होता, कभी कभी किसी बेगुनाह इंसान को फंसाया जाता है और मेरा काम होता है ऐसे लोगों को बचाना। देव को फिर भी ये गलत लगता है। वहाँ ली एंड इसेई योहान के आर्ट बूथ पर जाते हैं। नाई भी आ जाती है। आर्ट एंड पेंटिंग में उसे ज़रा सा भी इंटरेस्ट नहीं होता, फिर भी ज़बरदस्ती का प्रिटेंड करती है कि उसे भी आर्ट्स पसंद है। यहाँ ये सब कुछ चल रहा होता है कि वहाँ हॉस्पिटल में देव के प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर अगीला की याददाश्त वापस आ जाती है। वो देव को सीसीटीवी फुटेज सेंड करने ही वाला था, बट तभी मोबाइल की बैटरी लो हो जाती है। बस इतना ही नहीं, उस पर टीटो बोयात के बॉस के गुंडे अटैक करते हैं, सीसीटीवी फुटेज छीनने की कोशिश करते हैं। वो लोग उसे जान से मारते हैं, तभी कुछ लोग आकर उसे बचा लेते हैं। अगीला ये सब कुछ पुलिस को बताता उससे पहले ही उसे हार्ट अटैक आ जाता है, उसकी डेथ हो जाती है। यहाँ स्कूल में देव एंड मैक्स उन्हीं के क्लास टीचर के बूथ पर जाते हैं। वो दोनों को जापान के एक फेमस यूनिवर्सिटी के बारे में बताते हैं और दोनों को रिकमेंडेशन लेटर देने की बात भी करते हैं। मैक्स तो पहले से ही जापान जाना चाहती थी, उसे अपनी मॉम का ग्रेव जो देखना था। मैक्स को लॉ नहीं तो नर्सिंग करना था, देव को इंजीनियरिंग करना था एंड इंजीनियरिंग इस जापान के यूनिवर्सिटी में नहीं था, सो दोनों को अलग रहना पड़ता। वो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप से कंफर्टेबल नहीं था। वो कुछ बोलता तभी लॉर्ड आकर दोनों को एंटरटेनमेंट एंड मीडिया बूथ पर लेकर आता है, जहाँ एक वीडियो दिखाया जाता है जिसका टाइटल होता है क्या दो एक्सेस एक दूसरे को फिर से डेट करेंगे। एंड यहाँ किन एक्सेस की बात हो रही है ये हमें नेक्स्ट पार्ट में पता चलेगा। अगर आपको पता हो कि ये एक्सेस कौन है तो आप comment करके ज़रूर बताना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। बाय।